हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ आपकी खासियत के बारे में। मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके पास वो पावर है कि आप अपने जीवन में हारमोनी मेंटेन कर सकते हैं और हारमोनी मेंटेन करना कितना आसान है ये आज आप सीखने वाले हैं। आपके अंदर वो खासियत है कि आप अपने जीवन को हारमोनियस बना सकते हैं। अब देखिए, हमारा जीवन केवल हमारे पर तो निर्भर है नहीं, हमारे साथ परिवार है, समाज है और सब जगह लोग हैं। लोग हैं तो उनके अलग-अलग संस्कार हैं, अलग-अलग आदतें हैं, अलग-अलग अनुभव हैं, सब कुछ अलग-अलग है। तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि किसी से बहस नहीं होगी, किसी से मनमुटाव नहीं होगा, झगड़ा नहीं होगा, सब हो जाता है, है ना। तो अगर कोई आपसे जेन्युइन किसी बात पर डिस्कशन करता है, जिसको ऐसे हिंदी में कहते हैं बहस सी चल रही है, एक्चुअली वो बहस नहीं होती, वो एक डिस्कशन चल रहा होता है। और कई बार लोग अपनी लिमिटेशन की वजह से अपने मूड पर इतना कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, तो वो डिस्कशन को आर्ग्यूमेंट में भी बदलने की कोशिश करते हैं। बट वहाँ तक जब तक कुछ कोई बेस है, लॉजिकल कुछ चीज़ डिस्कस कर रहे हैं, उसमें थोड़ा बहुत आर्ग्यूमेंट्स भी हो रहे हैं, चलो समझ में आ जाता है। लेकिन बिन बात की बहस, बस अपनी होशियारी झड़ना और बात बात पर बहस, ये भी सही नहीं रहता। तो आपने कहावत सुनी होगी, एक चुप सौ को हराए। बड़ी कमाल की कहावत है, एक चुप सौ को हरा दे। इसका क्या मतलब है कि जब भी आप देखो कि कोई मूर्ख व्यक्ति आपके सामने है और वो बहस कर रहा है, अपनी मूर्खता का प्रदर्शन कर रहा है, उसे पता ही नहीं है कि असली बात क्या है, उसने कूद पड़ना है, बहस करनी है, सच्चाई उसने जानी नहीं है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू उसने समझा नहीं है, बस उसको अपनी विक्ट्री से मतलब है कि बस मुझे बहस करनी है, उसके लिए चाहे मुझे चीखना पड़े, चिल्लाना पड़े, सामने वाले का अपमान करना पड़े, अपशब्द कुछ भी करना पड़े, लेकिन मुझे तो बस कहना है, नॉन सेंस वे में बस बोलना है, बोलना है, बोलना है। अब जैसे ही आप ये चीज़ समझ जाओ कि मैं सही होते हुए भी अपना पॉइंट रखने में इस टाइम असमर्थ फील कर रहा हूँ, और सामने वाला है कि वो चुप ही नहीं होकर दे रहा, बहस करने पर, आपको उकसाने पर उतारू हो रहा है, तो उस समय बड़ा सोचो और उस समय ये अपनाओ, एक चुप सौ को हराए। सामने वाले को अपनी बदतमीज़ी करने का मौका केवल तब तक मिलता है जब तक आप उसका जवाब दे रहे होते हो। जब आप जवाब देना बंद कर देते हो तो उसकी सारी नेगेटिव एनर्जी उसके अंदर ही लौट लौट कर उसको ही सताती रहती है, क्योंकि वो नेगेटिव एनर्जी आपकी तरफ फेंकने की कोशिश करता है। जब आप उसे पकड़ने से मना कर देते हो तो वो क्या है, वो फिर उसके पास ही लौट जाती है, वो और परेशान होता है और उसके दिमाग में गुस्सा चढ़ जाता है और उसके अंदर गलत गलत बातें उसको ही पूरी तरीके से बर्बाद करने लग जाती हैं। तो एक चुप सौ को हराए।
आप उस वक्त चुप हो जाओ। अब कुछ लोग क्या होते हैं, यहाँ नासमझी कर जाते हैं, वो भी मूर्ख के साथ मूर्खता का प्रदर्शन करने पे लग जाते हैं। वो सोचते हैं अच्छा हम चुप हो जाएं, हार मान लें हम, है ना, मतलब हमें कोई बात ही नहीं है, मतलब हम क्यों हारे, हम तो सही हैं, हम तो बोलेंगे, हम तो प्रूव करेंगे कि हम सही हैं। करते रहो फिर प्रूव, टाइम वेस्ट कर लो, अपनी एनर्जी को डिप्लीट कर लो, खूब करो। उस मूर्ख व्यक्ति के पास तो बहुत सारा टाइम है, उसके पास तो और कोई जीवन का उद्देश्य नहीं, उसने तो सारी एनर्जी और टाइम यहीं पर लगाना है। लेकिन अगर आपके पास जीवन में कुछ बड़ा करने के लिए आपका कोई उद्देश्य है, आपके अंदर कुछ समझदारी बाकी है, तो यहाँ पर अहम को पीछे रखो और समझदारी को आगे रखो। क्योंकि आप कितना भी प्रूव करने की कोशिश करोगे गलत आदमी के सामने, उसकी नज़रों में आप तभी भी गलत ही रहोगे। और जिनको पता है, जो इतने समझदार हैं कि आप सही हो, उन्हें तो पहले से ही पता है उनको क्या प्रूव करना। तो आप ये सोच रहे हो कि अरे ईगो हर्ट हो रही है मेरी, ऐसे कैसे मैं चुप हो जाऊं, चुप रहना तो कायरता है, चुप रहना तो हार मान लेने जैसा है। नहीं, ये समझदारी है। हारमनी, हार मनी का एक मतलब ये भी होता है हार मानी। अगर आप इसको इस तरीके से समझ लोगे ना, हार मानी यानी कि अपनी मानसिक, अपनी भावनात्मक शांति के लिए, अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अपने जीवन के सुकून के लिए अगर आपने हार मान ली किसी मूर्ख के सामने, तो ये समझदारी आपकी जीत है, क्योंकि आपने बहुत कुछ बचा लिया जो आप खो देते इस बहस के चक्कर में। तो हारमोनी मेंटेन करने के लिए हार मानना सीखो। किसके सामने हार माननी होती है? अभी तो मैंने बताया, मूर्ख व्यक्ति जो बिन बात की बहस कर रहा होता है, उसको कितना भी अपना पॉइंट एक्सप्लेन करने की कोशिश करोगे, बिल्कुल वही होगा कि अंधे के आगे रोए और अपने नैना खोए। बहस के आगे बीन बजाना और दीवार को सर में मारना। इस सब का क्या मतलब है कि सामने वाले पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आपका ही नुकसान हो रहा है। तो आपको अपने अहम को पीछे और समझदारी को आगे रखना होता है, अपने टाइम को, अपनी एनर्जी को बचाना होता है। आचार्य चाणक्य ने भी कहा है ना कि मूर्ख व्यक्ति को जो समझाने की कोशिश करता है, सबसे बड़ा मूर्ख वही व्यक्ति होता है। तो अब आप बताइए, आपको क्या बड़े मूर्ख की उपाधि चाहिए? नहीं चाहिए ना, समझदार है ना। आप दूसरे इंसान को तब तक समझा ही नहीं सकते जब तक कि वो समझने के लिए तैयार ना हो। इसलिए दूसरों पर समय नष्ट करने की बजाय आप अपना समय बचाओ, अपनी ऊर्जा बचाओ, अपने जीवन को बेहतरी की ओर लेकर जाओ। तो एक चुप सौ को ऐसे हरा देता है। फिर जब सामने वाले को पता चल जाता है ना कि उसकी मूर्खता का प्रदर्शन वो कर रहा है और आपका कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो आपकी स्ट्रेंथ का उसको आइडिया लग जाता है।
और वो आपसे फिर पंगे लेना बंद कर देता है, क्योंकि कोई भी मूर्ख व्यक्ति पंगे कहाँ लेता है, जहाँ पर उसे एंगेजमेंट मिल रही होती है कि हाँ उसको कोई इंपॉर्टेंस दे रहा होता है। लेकिन जब आपने किसी का रिप्लाई नहीं किया, इसका मतलब आपने उसे इंपॉर्टेंस नहीं दी। वो हिम्मत करेगा? सोचिए ज़रा, आपने व्हाट्सएप पे किसी को मैसेज किया, उसने रिप्लाई किया, फिर आप रिप्लाई करेंगे, फिर उसने रिप्लाई किया, आप रिप्लाई करेंगे, लेकिन आप कुछ भी बोल रहे हैं, सामने वाले ने रिप्लाई नहीं किया, आप एक बार और ट्राई करेंगे, दो बार ट्राई करेंगे, वो रिप्लाई नहीं कर रहा है, तो आपको क्या लगेगा, शायद ये नंबर वर्क नहीं कर रहा है, है ना, या इस इंसान पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो आप बार बार मैसेज नहीं करे जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा बड़े सनकी होंगे तो आठ दस बार कर लेंगे, लेकिन थक जाएंगे, वो चेन टूट जाएगी जल्दी ही। लेकिन अगर वहाँ से रिप्लाई आता रहेगा तो ये चेन कितनी भी लंबी हो सकती है, होती है ना, होता है। तो बस यही तो चीज़ है, यही तो समझा रही हूँ मैं आपको। आपको बहस करने से बचना है। जो भी लोग बहस करने से बचते हैं वो बहुत समझदार होते हैं, क्योंकि अपनी ऊर्जा को, अपने समय को बचा कर रखते हैं और उनके दिमाग में कोई भी नेगेटिविटी भरती नहीं है। नेगेटिविटी भरती नहीं है तो उनके दिमाग में ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स आते नहीं हैं, नेगेटिव इमोशन स्टोर होते नहीं हैं, बीमारियों से बचे रहते हैं और समझदारी से, खुशहाली से अपना जीवन आगे बढ़ाते रहते हैं। उनके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आती हैं, क्योंकि अगर आप एक बार नकारात्मक भावों में रहना शुरू कर देते हैं, आपके अंदर नकारात्मक सोच जन्म ले लेती है, तो आपके अंदर वही चीज़ बढ़ती चली जाती है, क्योंकि आपका फोकस वहीं बना रहता है और आप तिल तिल करके अपने शरीर को बिगाड़ रहे होते हैं। और दुनिया भी साथ छोड़ती है, आपका शरीर भी साथ छोड़ने लगता है, आपका मन आपको ही सताने लगता है। लेकिन जो लोग ये एक चुप सौ को हराए वाली पॉलिसी अपना लेते हैं और हारमोनी का मतलब हार मानी, ऐसे हारमोनी अपने जीवन में मेंटेन कर लेते हैं, वो लोग अपनी एनर्जी को सेव करके रखते हैं, अपने टाइम को, उसकी वैल्यू को जानते हुए, समझते हुए उसको सेव करके रखते हैं और वो अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिव इमोशंस के साथ, पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ते रहते हैं। फिर उनकी ज़िंदगी में और ज़्यादा ब्लेसिंग्स आती हैं, और ज़्यादा ग्रैटिट्यूड वो फील कर कर बहुत अच्छी तरीके से, शानदार तरीके से जीते हैं। जो रोने झीकने वाला आदमी है वो अपनी ज़िंदगी में वैसे ही सिचुएशंस को, वैसे ही लोगों को अट्रैक्ट करता है। जो पॉजिटिव इंसान है, जो खुशहाल, ग्रैटिट्यूड से भरा हुआ इंसान है, वो अपनी ज़िंदगी में ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट करता है और खूब खूब खुशहाली होती है उनकी ज़िंदगी में, जो लोग पॉजिटिव होते हैं अपने अंदर। क्योंकि हम अपने जैसे ही परिस्थितियों को, अपने जैसे ही लोगों को अट्रैक्ट करते रहते हैं। तो आपको समझना है कि मूर्ख व्यक्ति के सामने चुप हो जाना सबसे बड़ा महानता का उदाहरण है। सो अपने अहम को संभालना सीख लीजिए, आपके जीवन की 80% प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगे। ये अहम ही है जो आपके अंदर सर चढ़कर बोलता है और आपको फंसा कर भाग जाता है, फिर आपको सफ़र करना पड़ता है। तो जिसने भी अपने अहम पर विजय पा ली और समझदारी को आगे रख दिया, वो ज़िंदगी में खुशहाल रहता है।
आप हर दिन अनुभव करेंगे कि कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिल ही जाता है। घर में भी कई बार ऐसा होता है, बाहर होता है, कहीं पर भी है, कोई ना कोई हमसे उलझने के लिए तैयार रहता है, क्योंकि उसकी लाइफ की अपनी कोई स्ट्रगल, फ्रस्ट्रेशन हो सकती है, या उसके अंदर कुछ ऐसे नार्सिसिस्टिक ट्रेट्स हो सकते हैं जिसकी वजह से उसको बस अपना ही परचम लहराने का अंदर से महसूस होता रहता है। तो कुछ भी हो सकता है। लोग चलते फिरते ऐसे है ना कि जैसे होता है ना बारूद बम का गोला, ऐसे मानव बम बन चुके हैं, इतना भरे हुए होते हैं कि जहाँ मौका मिले बस वहीं पर फट पड़ने के लिए तैयार हैं। तो आपको उन मानव बम को तीली लगाने वाला नहीं बनना है, उनको फुस करने वाला बनना है। तो कैसे? अगर आप एक बम में ऐसे चिंगारी लगा देंगे तो वो फट पड़ेगा, लेकिन अगर आप उस पर पानी डाल देंगे तो क्या होगा? उसका बारूद जलने लायक नहीं बचेगा। तो आपको ऐसे बनना है शीतल। पानी की स्वभाव क्या होता है ना, शीतल। तो उसका नेचुरल स्वभाव होता है शीतल, उसको गर्म किया जाता है, लेकिन उसका स्वाभाविक मूल स्वभाव क्या होता है? शांत, शीतल, सहज। तो आपको वो बनना है। सो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि आपको क्या करना है। अब ये चॉइस आपकी भी है, मैं आप पर छोड़ती हूँ। ज़िंदगी क्योंकि आपकी है, आपको क्या बनना है, कैसे ज़िंदगी जीनी है, क्या अहम को आगे रखना है, समझदारी को आगे रखना है, सब चुनाव आपका होना चाहिए। क्या एक चुप सौ को हराए, ये बात आपको समझ में आती है, या हार मनी में हार मानी और अपनी ज़िंदगी में हारमनी कर ली, ये समझ में आता है? कमेंट कर कर मुझे बताओ समझ में आता है तो। और इस वीडियो को बाकी लोगों के साथ भी शेयर करो, अपने नियर एंड डियर वंस को, सबको एम्पावर करो। और जब आप कमेंट कर कर मुझे अपना प्यार देते हो और मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो मुझे बहुत ही खुशी मिलती है। मुझे लगता है कि मेरे छोटे-छोटे से प्रयास आपकी ज़िंदगी में बड़ा सा डिफरेंस लेकर आ रहे हैं। आप अपना खास ख्याल रखना। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हंसते मुस्कुराते मिलना मुझे।